इस दौरान विपक्षी सांसदों ने खुब भंगामा किया, मौन के बाद लोगजबा की कारिवाही कल तक के लिए स्थखित कर दी गई है। ये सदन 1975 में देश में आपातकाल इमर्जंसी लगाने के निन्ने की कड़े शब्दों में निन्दा करता है। इसके साथ ही हम उन सभी लोगों की संकर्व सक्ते की सराना करते हैं जिनोंने इमर्जंसी का पुरज़ो गिरोट किया, अबुकूर संगर्श किया और भारत के लोगतंगी रक्षा का दाईत निभाया। भारत के इतियास में 25 जून 1975 के उस दिन को हम हमेशा काले अध्याय के रूप में जाना जाएगा। इस दिन तदकालिन प्रधानमंती स्रिमती इंगा गांधी ने देश में इमर्जेंसी लगाई और बाबा साव अंबेट कर दारा निर्मित सवीधान पर प्रचन प्रहार किया था। भारत की पैजान पूरी दुनिया में लोकतंत की जन्नी के तोर पर है। भारत में हमेशा लोकतांती मुल्यों और वास्वात का समर्दन हुआ हमेशा लोकतांती मुल्यों की शुरुक्षा की उन्हें हमेशा प्रोसाइद किया गया है। ऐसे महारत पर स्रीमती इंग्रा गांदी द्वारा ताना शाही थोप दी गई, महारत के लोगतान तिक मुल्यों को फुटला गया और अभीवेक्ती की आजादी का गला घोटा गया अज़रा गांदी इंडी के उम्बीदवार ओंबेला दूसरी बार लोग सभा स्पीकर चुने गए हाला कि इंडी गडवन्दन ने अपना उम्बीदवार उतारा था लेकिन ध्वनी मत से ओंबेला की जीत की खोशना की गई, ओंबेला की जीत पर पीम मोदी ने उन्हें बधा देख सकते हैं ये तस्वीर, संसद में आज की बड़ी तस्वीर है ये, दूसरी बार स्पीकर बने हैं ओम्बीदवार और उन्हें उनकी चेर तक छोड़ा है राहुल गांदी और प्रधानमत्री नरेंदर मोटी ने आखिरकार ओम्बिल्ला लोकसभा अध्धक्ष के तौर पर दूसरी बार चुन लिये गए, कल से विपक्ष ने अपने तेवर कड़े किये वे थे, विपक्ष ने लोकसभा अध्धक्ष को लेकर अपने भी उमीदवार उतारे थे आज आपको बता दू कि जब सदन की कारवाई सुरू हुई तो प्रधानमंत्री नरेंदर मोटी ने ओम्बिल्ला के नाम का अनुमोधन किया और सबसे दिल्चस्प बात ये है कि विपक्ष ने अपने उमीदवार उतारे जरूर थे लेकिन ओम्बिल्ला ध्वनी मत्स से लोकसभा अध्धक्ष चुन लिये गए कैमरामेन अपु पाठक के साथ अनूप गुपता न्यूजेटी नेटवर्क दिल्ली ओम्बिल्ला के स्पीकर चुने जाने के बाद सबसे पहले पीम मोधी ने सदन को संबोधित किया और कहा कि अम्रित काल के इस महत्वपूर कालखन में दूसरी बार इस पद पर विराजमान होना बहुत बड़ा दायित वा आपको मिला है हम्रित काल के इस महत्वपूर कालखन में दूसरी बार इस पद पर विराजमान होना बहुत बड़ा दायित वा आपको मिला है और आपका पांच वर्ष का अनुभव और आपके साथ हम लोगों का पांच साल का अनुभव हम सब का विश्वास है कि आप आने वाले पांच साल हम सब का मारदर संग भी करेंगे और देश के आशा आपके छाय पूर्ण करने के लिए ये सदन अपना दाईत्व निभाने में आपकी बहुत बड़ी भूमी कराएगी गत बीच साल का एक ऐसा कालखन रहा है कि जादा तर स्पीकर या तो उसके बाद चुनाव नहीं लड़े हैं या तो जीत करके नहीं आए हैं आप समझ सकते हैं कि स्पीकर का काम कितना कटीन है कि उसके लिए दुबारा जीतना मुश्किल हो जाता है लेकिन आप जीत करके आए हैं इसके लिए एक नया इत्याहत आपने गड़ाएगा हम सब चाहते हैं कि सदन में आच्रावन सदन के नियमों का परण हम सब करे और आपने बड़े सटिक तरीके से संतुलिक तरीके और कभी कभी कठोरता के साथ भी फैसले लिये है मैं जानता हूँ कि ऐसे निर्ने आपको पीड़ा भी देते है लेकिन सदन की गरिमा और व्यक्तिकत पीड़ा के में आपने सदन की गरिमा को पसंद किया और सदन की परंपरा को बनाने का प्रयास किया ये साहस्पुन काम के लिए भी आधनिय अद्धिक जी आप अभिनांदन के अधिकारी है मुझे भी स्वास है आधरीन अद्धिक जी आप तो सपर होने ही वाले लेकिन आपकी अद्धिक्स ताम है यह ठारवी लोग सभावी बहुत सभलता पूर्वक देश के नागरिकों के सपनों को पूर्ण करेगी ओम्बिला के लगातार दूसरी बार स्पीकर भन्डे पर सीम योगी ने उन्हें बधाई दी और कहा कि जन प्रियम रिद्भाशी राजनेता ओम्बिला जी को लगातार दूसरी बार लोग सभा का अध्यक शुने जाने पर हर्दितल से बधाई पोर्ण विश्वासे कि आपके ये शस्वी नेत्रित में भारती और लोगतंत्र के मंदर संसक के गरीमा नई उन्चाईयों को प्राप्त करेगी आपके स्वर्णी मुकारेकाल है तू अनंत मंगल का अखेले श्यादव और राहूल गांदी ने भी ओम बेला को स्पीकर बनने के बधाई दी और कहा कि विपक्ष जेनिता की आवास है उम्मीद है कि उन्हें नहीं दबाया जाएगा we would like the house to function often and well speaker sir it is very important that cooperation happens on the basis of trust it is very important that the voice of the opposition is allowed to be represented in this house that the people of India expect the opposition to defend the constitution अब लोगतांतिक न्याए के मुख्य न्याएदीज की तरह बेठे हैं हम सबकी आपसे अपिक्षा है कि किसी भी जन प्रदिनिदी की आवाज दवाई न जाए और नहीं निस्कासन जैसी कारवाई दुबारा सदन की गरिमा को ठेस मुचाएं आपका अंकुष बिपक्ष पे तो रहता ही है लेकिन आपका अंकुष सत्ता पक्ष पे भी रहे अद्देश मौदे आपके इसारे पर सदन चले इसका उल्टा न हो हम आपके हर नियाई संगत फैसले के साथ खड़े हैं अनुप्रिया पटेल ने भी ओमिरला को दूसरी बास स्पीकर बनने पर बधाई दी है आपको सुनवाते हैं मुझे सत्रवी लोकसबा का अंतिम दिन याद आ रहा है अद्देश मौदे जब हम सभी ने बड़े भारी मन से आपको विदाई दी थी लेकिन अपने शब्दों में पिरोकर हमने अपने इसी मनो भाव को उस समय आपके समक्ष रखा था कि ओ जाने वाले हो सके तो लोट के आना और आप लोट कर आए हैं हम सभी आपका बहुत-बहुत अभिनंदन करते हैं आपको अपने बीच दुबारा इस आसन पर देखकर हम बहुत आननदित हैं गौरवानवित हैं अब पक्ष और विपक्ष इस पूरे सदन का प्रतिने दित्व करते हैं और इस सदन की गरिमा के साथ साथ इसकी शक्ती का भी प्रतीक है प्यमोदी से राहूल गांदी का हाथ मे लाते हुए वीडियो एक बार फिर सदन से साबने आया जब लोगसभा स्पीकर चुनाव के बाद प्यमोदी ओम बिरला को बधाई देने पहुंचे थे और उसी दौरान राहूल गांदी ने भी बिरला को बधाई देकर प्यमोदी से ह चा था एक बार फिर से पीएम मोदी ने राहूल